अभी हम लोग क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का एनसीईआरटी का एडिशनल एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर करने वाले हैं, कौन सा, 2.12, ठीक है। इसमें क्वेश्चन ये कह रहा है कि यहाँ पर ये, ये वाई एक्सिस है, ठीक है, ये एक्स एक्सिस है, और यहाँ सेंटर पर 8 मिली कूलम चार्ज रखा हुआ है। 8 मिली कूलम का मतलब आप लोग समझते ही हो, 8 into ten to the power minus three coulomb. और ठीक है, बोला गया है क्या कि यहाँ पर 8 मिली कूलम है ओरिजिन पे, और यहाँ से जेड एक्सिस पर आ जाओ आप, कोई पॉइंट है P जिसका एक्स जीरो वाई जीरो, तो ये क्या जेड एक्सिस पे 3 सेंटीमीटर, तो यहाँ से 3 सेंटीमीटर यहाँ आ गए, ये 3 सेंटीमीटर यहाँ पर मान लो, यहाँ से यहाँ तक 3 सेंटीमीटर जेड एक्सिस पे। यहाँ पर कोई पॉइंट है P, जिस P point पर रखा गया है चार्ज कौन सा, माइनस दो गुना दस का पावर माइनस नौ कुलम, माइनस कितना, दो गुना दस का पावर माइनस नौ कुलम, इतना चार्ज यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। और इस चार्ज को मान लो किसी भी पॉइंट से होते हुए, एक पॉइंट का नाम है आर, उस पॉइंट से हो-, होते हुए किस पॉइंट तक लेकर के गया गया है, जाया गया है, भाया उस पॉइंट से होते हुए किस पॉइंट तक, क्यू बराबर क्यू पॉइंट क्यू तक लेकर के गया गया है, जो कि क्यू पॉइंट मेरा कहाँ है, जीरो, यानी एक्स नहीं है उसमें, जेड नहीं है, सिर्फ वाई एक्सिस है। तो वाई एक्सिस में यहाँ से यहाँ तक 4 सेंटीमीटर, यानी कि यहाँ पर है अगर क्या, या, यहाँ, यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो गई कितना, 4 सेंटीमीटर, तो यहाँ से यहाँ तक हो गया 4 सेंटीमीटर, तो 4 सेंटीमीटर मतलब फोर बाय हंड्रेड, यानी कि four into ten to the power minus two metre ना। अच्छा, तो पहले चार्ज कहाँ था, जेड एक्सिस में यहाँ पर था ना, ठीक है। तो यहाँ पर कितना था भाई, 3 सेंटीमीटर पर, पी पॉइंट है यहाँ पर, ये 3 सेंटीमीटर पे था, ठीक है, 3, यहाँ से 3 सेंटीमीटर। तो यहाँ से चार्ज को क्या किया गया, मान लो चाहे कैसो कैसो घुमाते फिरा के या कुछ भी, आर पॉइंट से होकर के कहाँ लेकर के किया गया है, क्यू पॉइंट तक, जो कि क्यू पॉइंट यहाँ पर है, यहाँ पर एक क्यू पॉइंट, और यहाँ पर था कौन सा, पी पॉइंट। पी पॉइंट जो है इसमें एक्स जीरो वाई जीरो जेड यहाँ 3 सेंटीमीटर, ठीक, क्यू यानी कि वाई एक्सिस में यहाँ, तो यहाँ से इसको जैसे तैसे भी घुमा के बस यहाँ लेके आ गए। तो ये इनिशियल पोजीशन और ये फाइनल पोजीशन, ठीक है। तो हमको पूछा जा रहा है कि वर्क कितना हुआ, तो वर्क बराबर आप लोगों ने एक फार्मूला पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो आपने क्या कहते हैं, ये जो चैप्टर 2 है इसका मेरा प्लेलिस्ट देखो, उसका जो फर्स्ट वीडियोज़ है उसी में मैंने ये रिलेशन बनाया है, आ, रिलेशन बिटवीन क्या कहते हैं, conservative work done by conservative force and change in potential energy by M Anwar लिख के सर्च करोगे तो भी आपको ये टॉपिक मिल जाएगा, ठीक है। तो वर्क डन बराबर होता है change in potential energy, work done बराबर यानी कि फाइनल पोटेंशियल एनर्जी माइनस क्या, initial potential energy. Finally potential energy कितना होगा, तो फाइनली ये जो इतना कूलम चार्ज है ये तो ये फाइनली यहाँ पर ला करके रखा गया है क्यू पॉइंट पर, पी पॉइंट से उठा के कहाँ पर, क्यू पॉइंट पर, किसी पॉइंट से होते हुए ले जाएं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
तो इस पॉइंट पर ला करके रखा गया है, यानी यहाँ पर ला करके रखा गया है माइनस दो गुना दस का पावर क्या माइनस नौ कूलम चार्ज यहाँ पे ला के रखा गया। तो यहाँ पे जब ला के रखा गया तो पोटेंशियल एनर्जी कितना, तो इसके और इसके बीच का जो दूरी है, तो फार्मूला होता है ना के क्यू वन क्यू टू बटे क्या आर ना, तो उसके हिसाब से बैठाएंगे। के का मतलब क्या, nine into ten to the power nine into Q one यानी पहला चार्ज कौन सा, एट मिली कूलम यानी कि eight into ten to the power क्या माइनस थ्री, अच्छा इंटू क्यू टू यानी कि क्या साइन के साथ रखना है, माइनस दो गुना दस का पावर क्या माइनस नौ, अच्छा और डिवाइडेड बाय ये दूरी, के हो गया, क्यू वन हो गया, क्यू टू हो गया, अब बटे क्या ये दूरी, तो ये दूरी मेरा कितना है भाई, तो ये दूरी है मेरा यहाँ से यहाँ तक चार सेंटीमीटर यानी कि four into ten to the power minus two metre, four into ten to the power क्या माइनस टू इतना मीटर, अच्छा ठीक है। माइनस इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी की बात करें अगर, ठीक है, तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी कितना था, इनिशियली चार्ज मेरा कहाँ पर रखा हुआ था, यहाँ पर था, तो यहाँ और यहाँ के बीच पोटेंशियल एनर्जी कितना होगा, यहाँ से यहाँ तक की दूरी तीन सेंटीमीटर थी, यहाँ पे पी पॉइंट था ना, तो ये तीन सेंटीमीटर थी। तो इनिशियली पोटेंशियल एनर्जी के लिए भी फार्मूला तो वही है, K Q one Q two upon क्या R, K Q one Q two upon R होता है खाली, स्क्वायर स्क्वायर नहीं। तो के का मान nine into ten to the power क्या नाइन, क्यू वन यानी कि पहला चार्ज मेरा कौन सा है eight into ten to the power minus three, अच्छा और जो दूसरा चार्ज जो कि यहाँ पर है वो चार्ज कौन सा है भाई, minus two into ten to the power minus nine, ये है minus two into ten to the power क्या माइनस नाइन। आपको पता ही है कोई स्केलर चीज़ यानी कि अगर पोटेंशियल एनर्जी वगैरह हो तो उसके फार्मूला में चार्ज को साइन के साथ लेते हैं। अब बटे में दूरी हमको लिखना है, तो दूरी कितना है भाई, यहाँ से यहाँ तक की दूरी तो तीन सेंटीमीटर है, तीन सेंटीमीटर, तीन सेंटीमीटर का मतलब क्या हो गया तीन बटा एक सौ इतना मीटर, यानी कि three into ten to the power क्या माइनस टू इतना मीटर, यही ना, three into ten to the power क्या माइनस टू, यही इतना ही मीटर ना। अब इसको आराम से हम लोग इज्जत से सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो ज़रा सा आप, ये क्या है, आ, चार से ये कट जाएगा दो बार में, ठीक है, दो दूना ये क्या हो गया चार, आ, क्या बोलते हैं दो दूना चार और नौ, ये थर्टी सिक्स, दो दूना चार नौ, नौ चौके छत्तीस, और क्या बोलते हैं ये तो माइनस में है, गुना क्या बोलते हैं टेन टू द पावर देखा जाए तो नौ है, अब नौ है तो ten to the power minus nine, ten to the power plus nine खत्म हो गया, ten to the power minus three है, अच्छा ये माइनस दो ऊपर चला जाएगा तो ten to the power minus three Guna ten to the power क्या ये नीचे से ऊपर जाएगा, अच्छा ठीक है जाने दिया जाए, माइनस आगे इधर क्या है, अच्छा यहाँ पर तो ये चीज़ देखा जाए तो इसमें क्या हो सकता है, तीन से ये कट जाएगा कितना तीन बार में, अच्छा ठीक है, उसके बाद ten to the power minus nine, ten to the power plus nine cut गया, अच्छा ठीक है, तो ये हो गया आठ तिया चौबीस, ये आठ तिया चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस माइनस फोर्टी एट, ठीक है, आठ तिया चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, माइनस फोर्टी एट। उसके बाद ये टेन टू दी पावर क्या है, minus three into ten to the power minus three, ये नीचे से ऊपर चला जाएगा तो टेन टू दी पावर क्या दो हो गया, है कि नहीं। अब उसके बाद देखा जाए तो ये minus thirty six into base same है, पावर जुटेगा तो टेन टू दी पावर क्या माइनस वन, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus forty eight into base same है, पावर जुटेगा तो टेन टू दी पावर क्या माइनस थ्री है प्लस टू मिल करके क्या माइनस वन, तो ये हो गया माइनस थर्टी सिक्स बटे पावर माइनस में तो नीचे आ जाएगा, ये हो गया दस प्लस क्या बोलते हैं फोर्टी एट, ये पावर माइनस में है ना तो ये नीचे आ जाएगा तो ये क्या हो गया दस, तो ये हो गया मेरा कितना minus three point six plus four point eight. आप कैलकुलेटर से ऐड कर लो, फोर पॉइंट एट में अगर माइनस थ्री पॉइंट सिक्स जोड़ोगे इसका मतलब हो गया कि फोर पॉइंट एट में आपको माइनस थ्री पॉइंट सिक्स को घटाना है, यही ना, तो फाइनल जो रिजल्ट आएगा तो वो हो जाएगा कितना, उल्टा इसमें से ये घटेगा ना तो ये हो जाएगा कितना वन पॉइंट टू इतना जूल। मेरा क्या हो गया आंसर। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, ठीक है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आप हमारे चैनल से सारा एनसीईआरटी एक्सरसाइज एग्जांपल सब सारा चीज़ सब कुछ पा सकते हो, सारा थ्योरीज वगैरह सब कुछ आपको मिलेगा हमारे चैनल पर, ठीक है। और सारा चैप्टर का पीडीएफ नोट चाहिए तो हमारे website W W W dot physics by M Anwar dot com पर आप जा सकते हो, जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया। प्लेलिस्ट जरूर चेक करो आप। Bye bye, best of luck.